कैसे हो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के उपर दोस्तों अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हो तो पूरा वीडियो ज़रूर देखेगा अगर आना लिसी सच्छा लगे तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर देजिए डिस्क्रिप्शन में वाट्सप ग्रूप और टेलिग्राम का लिंक भी अवेलेबल है किसी को ग्रूप में जुड़ना हो तो मोस्ट वैलकम है यहाँ पर जॉइन बटन भी आपको दीख रहा है जॉइन बटन के उपर क्लिक करोगे लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है वो वीडियो भी आप लोग देख सकते हो काफी सारा नॉलेज आपको मिलेगा सो इनफोसिस के उपर का चार्ट का स्ट्रेक्चर में देखता हूँ बहुत ही बढ़िया गाइस बहुत ही बढ़िया लोवर लिवल पर काफी लोवर लिवल पर आपको मैंने ये सजेशन दिया गया था बाइंग करने के वहाँ से स्टॉक्स में वीशेप रेकवरी हमें देखने को मिली है और इनफोसिस ऐस स्टॉक है जो थोड़ा भी गेरता है स्टॉक्स तो उसमें हमें बाइंग ही करना चाहिए तो मन्थली, विकली, टाइम फ्रेम सब टाइम फ्रेम के उपर चार्ट के स्टॉक्चर एकदम बढ़िया है एकदम बढ़िया चार्ट के स्टॉक्चर है तो मैं क्या सजेशन कर रहा हूँ अगर इनफोसिस के अंदर किसी को भी काम करना हो तो मेरे इसाब से लोवर लिवल का इनफोसिस के अंदर फिर से बोल रहा हूँ 1,620 से लेके 1,600 की रेंज में किसी को भी लॉण पोजिशन बनाना हो इस टॉक के अंदर तो आप जरूर लॉण पोजिशन बना सकते हो और क्लोजिंग बेजिस के उपर और closing basis के उपर आपको stop loss follow करना है 1,590 रुपेश का 1,590 रुपेश का आपको closing basis के उपर stop loss follow करना है infosys के अंदर So every decline is a buying opportunity Trading perspective किसी को भी long position बनाना हो infosys के अंदर तब जरूर long position बना सकते हो Investment perspective नहीं suggest कर रहा हूँ क्योंकि lower level से stocks में काफी अपमू हमें देखने को मिल चुका है तो trading perspective किसी को भी काम करना हो तो आप जरूर काम कर सकते हो अगर आपको मेरा analysis अच्छा लगा हो मेरी advice अच्छी लगी हो तो ये वीडियो को like कीजिए चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजे ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे miss ना हो जाए और पैसे कमाने का मौका आप गवाना दो description में demo वीडियो का link अवे लेबले किसी को भी वो देखना हो तो जरूर देख सकते हो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे बुट बाई फ्रेंड्स टेक केर बाई बाई